बात करेंगे crypto की, bitcoin की। आ, नया वीक शुरू हुआ आज और पहला दिन नए वीक का मंडे, और मंडे कहीं ना कहीं सुपर मंडे हो गया क्योंकि आज की तारीख 11 मार्च की तारीख bitcoin के लिए लेके आई है नया हाई। अगर आप देखेंगे आज bitcoin के जो लेवल्स अप हुए हैं वो बहत्तर हज़ार डॉलर तक पहुंच गए हैं। मॉर्निंग में सिक्सटी सिक्स थाउजेंड डॉलर तक नाइट में चले गए थे, फिर यहाँ पे थोड़ा सा डंप आ रहा था, ठीक है। और क्या हो रहा था, लॉन्ग्स के लिक्विडेशन सफाया कर दिया था। उसके बाद क्विक पंप, और जैसा प्रेडिक्शन हमने किया था, जैसा प्रेडिक्ट हमने किया था कि सेवेंटी टू थाउजेंड डॉलर bitcoin का नेक्स्ट टारगेट हो सकता है, वहीं पे अब चल रहे हैं seventy two thousand three hundred and eighty two के हाई लगा दिए हैं। बहत्तर हज़ार तीन सौ बयासी का bitcoin का हाई लग चुका है और bitcoin रुकने का नाम नहीं ले रहा है। अगर आप डेली टाइम फ्रेम देखेंगे, ये उठा के देखिए, अड़तीस हज़ार तक bitcoin गिर गया था। bitcoin ईटीएफ अप्रूवल मिलने के बाद गेम हुआ और वहाँ से भी डबल हो गई हैं चीज़ें। अड़तीस का भी छिहत्तर होने जा रहा है, नेक्स्ट टारगेट भी पिचहत्तर छिहत्तर हज़ार डॉलर का है। तो bitcoin यहाँ पे रुकने का नाम नहीं ले रहा है और कल की डेट थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। अगले कुछ घंटे bitcoin हो सकता है यहीं पे स्टेबल रहे और कल प्राइस और बढ़ जाए अगर सीपीआई नंबर्स कम आ जाते हैं, ठीक है। तो कल इवनिंग में सीपीआई डेटा आने वाला है, जो भी आएगा सबसे पहले Telegram Channel पे मिलेगा। और bitcoin की कीमतें इस टाइम पे उच्चतम स्तर पर, मतलब नए हाई पे, ये नया ऑल टाइम हाई है सेवेंटी टू थाउजेंड डॉलर का। सबसे पहला अपडेट आ रहा है चिलीज की तरफ से, सी एच जेड की तरफ से। We are exciting excited to announce our strategic investment and partnership with leading Saudi Arabia sport tech Greentify. जी हाँ, ग्रिंटफी के साथ यहाँ पे एक पार्टनरशिप हो रही है with over two million user. Greentify is the largest talent discovery platform in the Middle East. और एक बहुत बड़ी पार्टनरशिप यहाँ पे चिलीज की होती हुई यहाँ पे, ठीक है। bitcoin की कीमतें रिकॉर्ड हाई लेवल पे आ चुकी हैं, बहत्तर हज़ार डॉलर के बैरियर तोड़ दिए हैं bitcoin ने। और ऐसे में खुशखबरियों की कोई कमी नहीं है crypto मार्केट में। What happened in the crypto in the last twelve hour? BTC smash through seventy two हो चुका है, है ना। और सबसे बड़ी चीज़, कुछ अगर हम मेन अपडेट्स की बात करें, यहाँ पे दस institutions plan to apply for spot Bitcoin ETF in Hong Kong. Hong Kong crypto hub already बन चुका है और ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है, गुड न्यूज़ है कि दस इंस्टीट्यूशन अब अप्लाई करने की तैयारी कर रहे हैं bitcoin स्पॉट ईटीएफ के लिए हांगकांग में। भैया bitcoin स्पॉट ईटीएफ की आपको पता है यूएस में अप्रूवल मिल चुका है, तब bitcoin के ये हाल हो गए हैं। तो हांगकांग का भी रिएक्शन अगर मिलता है तो और भी अच्छी बात रहेगी। Indian firm Mudrex To offer Indian investor access to US spot bitcoin ETF. तो ये भी बहुत बड़ी बात है कि म्यूट्रिक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ऑफर कर रहा है कि आप bitcoin स्पॉट ईटीएफ के अंदर जो है यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो। और थर्ड अगर हम देखें London Stock Exchange to accept application for bitcoin and Ethereum ETN. ये तीनों ही बहुत बड़ी अपडेट हैं, bitcoin को से जुड़ी हुई है ना। तो एक तो लंदन स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से, एक इंडियन फर्म की तरफ से bitcoin स्पॉट ईटीएफ को एक्सेस करने के लिए, तीसरी ये है टेन इंस्टीट्यूशन अप्लाई करने की तैयारी कर रहे हैं। मतलब ये अच्छी खबरें हैं। एक और गुड न्यूज़ है जो आज की सबसे बड़ी है, और वो बड़ी गुड न्यूज़ ये है कि आज आप अगर आप एक्स पे आएंगे तो दो लाख पाँच हज़ार bitcoin ट्रेंड कर रहा है। रीज़न एकदम क्लियर है दो लाख पाँच हज़ार bitcoin ट्रेंड करने का। तो ये है वो खुशखबरी जो आज आई है, और इसकी हिंट पहले ही मिल चुकी थी माइकल सेलर की तरफ से। बारह हज़ार bitcoin माइक्रो स्ट्रेटजी ने और ख़रीद लिए हैं। अब bitcoin की होल्डिंग आप देखो कहाँ खरीदा है, सत्तर हज़ार के करीब बारह हज़ार bitcoin खरीद लिए हैं। मतलब यहाँ से भी प्राइस डबल हो सकता है, इतना क्लियर इंडिकेशन है यहाँ पे, ठीक है। टाइम की बात है, सब चीज़ें होती दिखेंगी। और आठ सौ इक्कीस मिलियन डॉलर के, ठीक है, फिर से बाय कर लिए बारह हज़ार कि, किस लेवल पे, सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर। और एज अगर हम देखें दो लाख पाँच हज़ार bitcoin अब होल्डिंग पे चले गए हैं, ठीक है। और एक बहुत बड़ी बात है कि दो लाख पाँच हज़ार bitcoin होल्ड करता है। ब्लैक रॉक आगे निकल रहा था one lakh ninety seven thousand, उसके भी दो लाख हो जाएंगे। तो ये गुड न्यूज़ है, ये खुशखबरियाँ हैं मार्केट के अंदर जो आ रही हैं। और रिजल्ट क्या है, साथ के साथ दिख रहे हैं bitcoin की कीमतें उच्चतम स्तर के ऊपर। तो ये है पांचवी गुड न्यूज़ जो आ रही है साउथ कोरिया के नियो बैंक की तरफ से। Neo Bank buy at current Bitcoin boom is reportedly planning to make an IPO bid, and the bank has seen rapid growth thanks in large part to its crypto operation and with it with its uh, customer base exceeding ten million. और ये नंबर बता रहा है कि crypto और bitcoin का क्रेज साउथ कोरिया के इस बैंक में भी दिख रहा है, असर दिख रहा है, ठीक है। तो इसको भी हम गुड न्यूज़ की कैटेगरी में पांच ये आज की खुशखबरियां हैं मार्केट के अंदर। रिजल्ट ये कि bitcoin बहत्तर हज़ार डॉलर पे चल रहा है। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है फ्लॉकी इनो की तरफ से। Floki crypto locker protocol FlokiFi locker hits a TVL ATH of one four eight million dollar. जी हाँ, one forty eight million dollar का टीवीएल हिट हो चुका है फ्लॉकीफाई लॉकर की अगर मैं बात करूं, और छह सौ मिलियन डॉलर का इकोसिस्टम में टीवीएल पहुंच चुका है फ्लॉकी इनो का। रिजल्ट ये है कि zero point three time zero two nine के आज लेवल हिट कर लिए हैं। Zero point three time zero three three one का हाई लगा हुआ है प्रीवियस, और वो नया हाई लगाने के लिए बेताब है फ्लॉकी इनू।
चौबीस घंटे में फिर से बीस परसेंट पंप हुआ है, तो कभी भी नया हाई लग सकता है फ्लॉकी इनू का। तो आज crypto मार्केट में खुशखबरियों की कमी नहीं है। ये है छठी खुशखबरी, bitcoin surpasses Swiss francs to become the thirtieth largest currency in the bitcoin आज की डेट में थर्टीन नंबर की लार्जेस्ट करेंसी है पूरी दुनिया में। ये बहुत बड़ा नंबर यहाँ पे। और इतना ही नहीं, bitcoin की कीमतें बहत्तर हज़ार पाँच सौ पे आ चुकी हैं और नेक्स्ट टारगेट आपको देखने को मिल सकता है सेवेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर का, ठीक है, दिख सकता है। और थोड़ा सा सीपीआई नंबर का वेट करेंगे, अगर सब चीज़ें परफेक्ट रहती हैं तो पिचहत्तर हज़ार के दर्शन भी bitcoin आज रात रात में या फिर कल तक करा देगा, अगर सीपीआई नंबर मार्केट के फेवर में आते हैं तो। और ये है नाइन्थ, नाइन्थ तो नहीं कहेंगे लेकिन सेवन्थ नंबर की खुशखबरी ये है कि bitcoin has now overtaken silver in terms of market capitalisation. जी हाँ, ये भी एक बहुत बड़ा नंबर। टॉप टेन में तो bitcoin पहले ही घुस गया था, लेकिन इस बार सिल्वर को भी पीछे छोड़ दिया आठवें नंबर की, है ना। आठवें नंबर की bitcoin क्या हो चुका है, एक बड़ी करेंसी बन चुका है। मतलब मार्केट कैप इतना ज़्यादा है कि भैया सिल्वर पीछे है, फेसबुक पीछे है जो टॉप टेन में बैठे हुए थे। और अब अगले जो शिकार, अगले जो टारगेट हो सकते हैं वो अगला गूगल है, 1.6 ट्रिलियन लेके बैठा है, 1.41 पे पहुंच गया bitcoin. अमेजोन भी दो ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैप हिट हो सकता है bitcoin का। तो कितने, ये सब पीछे जाने वाले हैं ना। बचेगा गोल्ड, क्योंकि गोल्ड का मार्केट कैप कहीं ज़्यादा, माइक्रोसॉफ्ट और गोल्ड अगर हम देखें चौदह ट्रिलियन डॉलर का है, तो वो टाइम वो दिन भी आ जाएगा जब चौदह ट्रिलियन वाला भी पीछे हो जाएगा, है ना। तो ये थी सात खुशखबरियाँ। बाकी जो अपडेट है वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेंगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक है, ज्वाइन कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।